गिरा पड़ा था वो, बहुत ही घायल, हचसे भी ज़्यादा जखमी, खुन से लत्फत, सांसे थमने लगा था, लग रहा था जैसे चांदी पलों का महमान है वो, ऐसे में एक तीर और आके लगा उसके सीने में, इस, दर्द हुआ, इतना दर्द कि वो एक दर्द उसकी जान तक ले सकता था, पर उसके मुह से एक चीक तक नहीं निकला, जंगल का सबसे ताकतवर और सबसे वलसाली राजा सेर घायल पड़ा था, फिर धीरे से उसके पास आया, वो सिकारी जो ये सारे जखम का वज़य था, सेर को मात देने की खुसी में वो सेर के पास आया, क्योंकि सबको बस सामने बस सेर का मौत ही दिख रहता, सायत सेर को भी, पर वो इसे मान नहीं रहता कि कोई एक तुच्छ सिकारी उसके अटल विश्वासर जिगर को तोड़ सकता है, अब तो भेडिये और गिदर भी सेर के मौत का जश्न मना के सोर मचाने लगे थे, वो सिकारी जितना पास आने लगा, मौत का तंडब उतना ही साप दिखने लगा था, अब सायत उस सिकारी के आखरी वार का वक्त था, और सिकारी भी अपनी पूरी कोशिस और लगन के साथ सेर को मौत के घाट सुलाने के लिए तय था तभी तभी अचानक से हुआ यूं कि जो सारे चिखों को वो दवा के रखा था उन सारे चितकारों से उपर उटके सारे दर्थ को मिला के उस सेर ने एक ऐसा प्रचंड दहार दिया कि लगा जैसे सिकारी के नीचे का जमीन फट गया हो पलक जपकते ही नजारा कुछ ऐसा था कि वो सिकारी भागने लगा था और सेर पहले से भी ज्यादा रफ्तार के साथ उसका पीछा करने लगा था आँखों में उसके कुछ दीक रहा था तो वो था बस उसका अदम्य साहस और एक अचुक लक्षियों उसके वो सारे जखम अब उसके ताकत बन चुके थी हर एक गाओ उसके कोसिस को दुगना कर दिये थे हर एक कदम के साथ उसका होसला बढ़ने लगा था दहसत का एक ऐसा रूप दीक रहता कि मानो सेर दहार के पूछ रहो कि क्या समझे थे इतना जल्दी हार जाओंगा मेरे खामोशी को मेरा कमजोरी मत समझना क्योंकि एक सेर तब भ हुआ यूं कि जंगल में आया वो सिकारी खुद अब एक सिकार बन चुका था और सब को साइद ये सिक मीली गया था कि चाहे वो कितना भी घायल क्यों नहों पर जंगल का सबसे वलशाली अगर कोई है तो वो है सेर वो तो एक अभीमन्यू है जो किसी भी चक्रवियों को कि जो जख्मी हो गए हैं हजार हजार फेलर्स केरियर के टेंसन हैमली की प्रोग्लेम्स लोगों के ताने इन सब के सर से खायल हो चुके हैं वो पर दुनिया सायद जानता नहीं कि वो वस जख्मी हुआ है पर मरा नहीं और जब तक उसके धमनी में खून दोड़ रहा है सो फेलर सो हा के बावजूद भी वो जीत को अपना नाम करके ही छोड़ेगा क्योंकि उसे उसकी सास की सोगंत उसे उसकी ताकत की सोगंत उसे उसकी पराक्रम की सोगंत और उसे उसकी सेर होने की पहचान की सोगंत जरूर जीतेगा वो उसे दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकता क्योंकि अब एक बाप है वो सबका तो दोस्तों आप क्या हो वो सेर या फिर गिदड़ इससे पहले की वक्त निकल जाए इस सवाल का जवाब को खुद ढूंड़ो तभी अपने पराक्रम को समझ पाओगी और इसी बिजयतिलग को अपना नाम कर पाओगी क्योंकि एक छोटी सी ललकार से हारे वो सेर नहीं होता बुजदिलों के हातों कभी राज नहीं होता जिन्हें पढ़ जाता है डर के सहम जाने की आदत उनके सिरों पर कभी विजय का ताज नहीं होता तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिये और सेर करके पहुचाईए उन लोगों के पास जिन्हें इसकी जरूरत है अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक के लिए स्टे स्ट्रॉंग एंड स्टे देर्यल यू